हरे कृष्णा। एक बार एक व्यक्ति ने मुझसे प्रश्न पूछा कि प्रभु जी, अगर हम भगवान की भक्ति करेंगे तो क्या हमारा दुख दूर हो जाएगा? तब हमने उनको बताया कि देखिए, अगर हम भगवान की भक्ति करेंगे ना तो भी हमारा दुख दूर नहीं होगा। आप देखिए, पांचों पांडव भगवान के कितने बड़े भक्त थे, कितनी भक्ति करते थे, लेकिन फिर भी उनके जीवन में कितना कितना दुख आया। प्रहलाद महाराज भगवान की कितनी भक्ति करते थे, लेकिन फिर भी उनके जीवन में भी कितना कितना दुख आया। मीराबाई भगवान की भक्ता थी, उनके जीवन में भी कितना कितना दुख आया। अगर हम भी भगवान की भक्ति करेंगे तो हमारे भी जीवन में दुख आएगा, लेकिन हाँ, अगर हम भक्ति करेंगे ना तो एक फायदा जरूर होगा। क्या? कि अगर हम भक्ति करेंगे ना तो हमारे जीवन में दुख तो आएगा, लेकिन हम उस दुख से प्रभावित नहीं हो पाएंगे, वह दुख हमें विचलित नहीं कर पाएंगे। जैसे अगर हम छाता लगा लेंगे तो बारिश बंद नहीं हो जाएगा, छाता लगाएंगे फिर भी बारिश आएगा, लेकिन छाता लगा करके रखेंगे तो फायदा ये होगा कि हम उस बारिश से प्रभावित नहीं हो पाएंगे। वैसे ही अगर हम भगवान की भक्ति करेंगे तो भी हमारे जीवन में दुख आएगा, लेकिन फिर भी हमें भक्ति छोड़ना नहीं है, करना है, क्योंकि अगर हम भक्ति करते रहेंगे तो दुख तो आएगा, लेकिन हम उस दुख से प्रभावित नहीं हो पाएंगे। जैसे अगर हम अपने घर में एसी लगवा लें तो गर्मी का मौसम खत्म नहीं हो जाएगा, गर्मी का मौसम तो रहेगा, लेकिन फिर भी घर में एसी लगा करके रखेंगे तो उस गर्मी से हम प्रभावित नहीं हो पाएंगे। वैसे ही अगर हम भक्ति करेंगे तो दुख खत्म नहीं हो जाएगा, दुख तो आएगा, लेकिन फिर भी भक्ति करते रहेंगे तो उस दुख से हम प्रभावित नहीं हो पाएंगे। कई लोगों के जीवन में दुख आता है तो लोग विचलित हो जाते हैं, और इतने विचलित हो जाते हैं कि सिगरेट पीने लगते हैं, शराब पीने लगते हैं। कई बार तो लोग इतने प्रभावित हो जाते हैं, इतने विचलित हो जाते हैं कि गले में फांसी तक लगा लेते हैं, ट्रेन के आगे कूद जाते हैं, जहर खा लेते हैं, लोग विचलित हो जाते हैं। लेकिन अगर हम भक्ति करेंगे ना तो हम इस तरह के मार्ग पर कभी, हम्म, नहीं जाएंगे, वह दुख हमें विचलित नहीं कर पाएंगे। इसीलिए हमें यह नहीं सोचना है कि अरे हम भक्ति करेंगे फिर भी दुख आएगा तो हम भक्ति क्यों करें। भक्ति करना है, छोड़ना नहीं, क्योंकि इससे ये फायदा होगा कि भक्ति करेंगे तो दुख तो आएगा, लेकिन उस दुख से हम विचलित नहीं हो पाएंगे। अब आप तनिक विचार कीजिए कि अगर हम भक्ति करें तो दुख तो रहे, लेकिन दुख का प्रभाव न रहे, तो फिर उस दुख से हानि भी क्या है। जैसे अगर सांप रहे लेकिन सांप का जहर न रहे तो फिर उस, उस सांप से हानि भी क्या है। जैसे आग रहे लेकिन आग का ताप न रहे तो फिर उस ताप, उस आग से हानि ही क्या है। वैसे ही अगर हम भक्ति करें तो दुख तो रहे, लेकिन दुख का प्रभाव न रहे तो फिर उस दुख से हानि भी क्या है, कोई हानि नहीं है। इसीलिए हमें यह नहीं सोचना है कि अरे भक्ति करेंगे फिर भी दुख आएगा, दुख दूर नहीं होगा तो भक्ति करने से फायदा क्या है। फायदा होगा, फायदा यही होगा कि दुख र-, आएगा लेकिन उस दुख से हम विचलित नहीं हो पाएंगे। इसीलिए हमें जो है भगवान की भक्ति छोड़नी नहीं है। कितना भी दुख आए हमें भगवान की भक्ति करते रहना है। हरे कृष्णा।